कॉलिजन वाले पार्ट में अभी तक हमने दो टर्म्स पढ़े हैं एक टर्म हमने पढ़ा लाइन अफ इंपक्ट और दूसरा टर्म पढ़ा हमने कोलिजन अफ रेस्टिशूशन तो यह जो दो टर्म है इनके बेसिस पर हम लोग कोलिजन को क्लासिफाई करते हैं अभी आप लोग पढ़ने वाले हैं टाइपस ओफ कोलिजन तो दो तरह के क्लासिफिकेशन होता है पहला क्लासिफिकेशन है एक्कॉर्डिंग टू डायरेक्शन अफ मोशन अफ कोलाइडिंग बोडिज इसमें क्या होता है इसमें लोग दो टाइप में डिवाइड करते हैं एक होता है कोलिजन इसको कहते हैं head-on collision head-on collision में जैसे दो objects है तो दोनों object जो line of impact होता है जैसे ये line of impact है तो line of impact के parallel travel कर गये होते है collision के पहले भी और collision के बाद भी तो head on collision का मतलब यह हो गया कि motion of two colliding bodies is parallel to line of impact है ना मतलब line of impact के parallel चल रहे होंगे collision होगा तो उसको head on collision बोलेंगे दूसरा type है उसको कहा जाता है oblique collision में क्या होता है कि दोनों में से कम से कम एक object का जो motion होगा वो line of impact के parallel नहीं होगा तो उस case में हम लोग collision को oblique collision कहते हैं जैसे हो सकता है कि यह वाला इधर जा रहा हो E1 velocity से यह वाला इधर जा रहा हो U2 velocity से लेकिन टकराएंगे यहाँ पर यहाँ पर इनका contact आएगा ठीक है तो इसमें यह जो है यह line of impact है तो इसको define के जाता है at least one of one of the colliding bodies have velocity which is not parallel to line of impact मतलब हो सकता है कि दोनों का दोनों नहीं हो इस line of impact के parallel हो सकता है मतलब कम से कम एक का line of impact के parallel नहीं होगा तो कहेंगे कि oblique collision है जो दूसरा classification है यह classification हम लोग करते हैं coefficient of restitution के basis पर या energy loss के basis पर दूसरा classification है according to loss of kinetic energy तो इसमें सबसे पहले आता है elastic collision और इसी elastic collision को perfectly elastic collision भी कहा जाता है perfectly elastic collision कहा जाता है इसमें क्या होता है कि collision से पहले जो kinetic energy होगी पूरे system का collision के बाद भी पूरे system का kinetic energy उतनी ही रहती है kinetic energy of system after collision is equal to kinetic energy of system before collision before collision तो क्या इसका मतलब यह कहा जा सकता है कि elastic collision में kinetic energy conserve रहती है बिल्कुल नहीं कहा जा सकता है क्योंकि आप देखेंगे कि जब collision होता है तो बीच में क्या होता kinetic energy घटती है बहले elastic collision हो उसमें भी कुछ न कुछ बॉल का deformation होता है भले बाग में shape को regain कर लेगा तो सारी kinetic energy वापस आ जाएगी है ना जब दो orbit collide करते हैं तो उनके बीच में deformation होता है जैसे deformation होता है तो kinetic energy दीरे दीरे potential energy में convert होने लगती है है ना और फिर एक maximum deformation हो जाता है उसके बाद shape को regain करना सुरू करता है तो elastic collision में क्या होता है कि completely shape को regain कर लेता है और इसलिए जो भी potential energy वहाँ पर आई थी हो सारी वापस kinetic energy के form में आ जाती है तो collision के पहले जितनी kinetic energy थी collision के बाद उतनी kinetic energy आ जाएगी लेकिन बीच में during collision अगर बात करें तो उसमें कुछ न कुछ potential energy आई थी तो kinetic energy कम होई होगी तो kinetic energy अगर बीच में कम होई है तो conserve नहीं रही न तो इसलिए कहते हैं कि जो kinetic energy है इसमें conserve नहीं रहती लेकिन collision के पहले और collision के बाद वह बराबर जरूर रहती है इस elastic collision में cosine of restitution का जो value होता है वो one माना जाता है अब आते हैं दूसरा वाला collision तो elastic collision का मतलब एक तरसे यह भी आप समा सकते हैं कि जैसे कोई भी ऐसा ball लेंगे जिनका collision हो तो वो shape को completely regain कर सकते हैं अगर elastic material के बने होंगे परफेक्ट दूसरा होता है इसको का जाता है inelastic inelastic collision अब इसमें क्या होता है थोड़ी सी kinetic energy loss हो जाती है kinetic energy of system after collision is smaller than the kinetic energy of system before collision मतलब इस case में इस type of collision में kinetic energy का loss हो जाता है यानि ऐसा कहा जा सकता है कि जब body deform होते हैं collision के धरान तो deform होने के बाद shape regent करते हैं लेकिन completely regent नहीं कर पाते हैं elastic में completely regent कर लेते हैं और in elastic में जो है वो completely regent नहीं कर पाते हैं थोड़ा बहुत regent करते होंगे तो थोड़ी potential energy kinetic energy में आएगी लेकिन completely potential energy kinetic energy में convert नहीं हो पाती है और इसलिए कुछ न कुछ kinetic energy का loss हो जाता है जैसे आप बात करें कि एक लोहे का ball है उससे हमने दिवार पर मार दिया दिवार में घड़ा बन जाता है जब दिवार में घड़ा बन जाता है इसका मतलब है कि दो कॉलाइणी बड़ी थे एक दिवार और एक लोहे का ball तो दिवार में deformation हो गया तो उसके अंदर कुछ potential energy रह गई तो जब ball वापस आएगा तो उतनी kinetic energy के साथ वापस नहीं आएगा जितनी energy के साथ उसको वो गया था तो उस case में kinetic energy का कुछ loss हो जाता है और उस type of collision को हम लोग कहते हैं inelastic collision इसमें E का जो value होता है यानि constant of restitution का जो value होता है वो 1 से कम होता है E का value कभी भी जो है वो negative है नहीं होता 0 और 1 के बीच में रहता है तीसरे type का जो collision है इसको कहा जाता है perfectly inelastic मतलब कि जैसे की नाम है ये भी एक तरह से inelastic collision ही है लेकिन ये perfectly inelastic collision है अब इसमें क्या होगा कि इसमें kinetic energy का maximum loss होता है मतलब कि एक बार body deform होगा तो थोड़ा भी shape को regain नहीं कर पाया यानि थोड़ी भी potential energy वो आपस kinetic energy में convert नहीं होई तो क्या होगा उसमें सबसे ज़्यादा kinetic energy का loss होगा इन this type of collision maximum loss of kinetic energy occurs अब देखेंगे हमने देखा कि जब maximum deformation होता है तो दोनों object common velocities चलते हैं जैसे spring वाला case बना कर मैंने बताया था कि जब maximum deformation होता है spring maximum deformation होता है दोनों की velocity बराबर आती है और साथ में चलते हैं तो इसमें क्या होता है उसी maximum deformation के साथ ही चलना होता है क्योंकि थोरी भी potential energy kinetic energy में वापस convert होना नहीं है तो इस case में क्या होता है कि दोनों object हमेशा साथ साथ में चलते रहते हैं जैसे मा लेते हैं कि एक गीले आटे का ball है ठीक और एक truck जा रहा है आपने उस ball से truck पर मार दिया तो क्या होगा जाका चिपक जाएगा और truck के साथ में चलता जाएगा तो जो गीले आटे का ball है और जो truck है उसके बीच में जो collision है वो perfectly inelastic हो गया क्योंकि वो जो है जो आटा जो है वो एक तरह से perfectly inelastic material का बना हुआ एक बार शेप उसका बिगड़ा तो फिर वापस शेप को रिगर नहीं कर पाया है ना यानि कि जब वो चिपक गया तो उसके साथ में उसी deformation के साथ में चलता रहेगा तो इस type के collision में maximum loss होता है kinetic energy का और इसलिए इस case में coefficient of restitution का जो value होता है 0 तो देखेंगे coefficient of restitution का value perfectly inelastic में 0 होता है और perfectly elastic में या simply elastic है उसमें E का value 1 होता है और inelastic में 0 और 1 के बीच में lie करता है तो यह हो गए classification of collision अब हम लोग क्या करेंगे कि अब देखेंगे कि अगर दो body के बीच में head on और inelastic collision होता है तो उनकी final velocity हम लोग कैसे find करेंगे तो पहले हम लोग देखेंगे head on inelastic collision तो इसमें हम लोग माल लेते हैं कि दो ball है एक का mass है M1 दूसरे का mass है M2 यह चल रहा है U1 से और यह चल रहा है U2 से उसके बाद क्या हुआ कि एक बाद दोनों के बीच में maximum deformation होगा तो यह वाला जो instant मैं दिखा रहा हूँ यह maximum deformation वाला instant है यानि दोनों की velocity जो है वो बराबर है उसके बाद collision के बाद क्या होगा यह दोनों फिर से separate हो जाएंगे तो यह हो गया M1 जिसकी velocity हो गई V1 collision के बाद यह हो गया M2 इसकी velocity हो गई V2 collision के बाद तो यह जो situation मैंने दिखाया है यह है before collision यह हो गया during collision और यह हो गया after collision तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अगर इन दोनों bodies को system मान लिया जाए तो कोई भी external force नहीं है horizontal direction में है ना अगर horizontal force नहीं है तो horizontal direction में system का momentum चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे कि इसमे momentum conservation लगाएंगे by conservation of momentum है ना conservation of momentum मैं इसलिए लगा रहा हूँ आप जैसे देखेंगे एक यह M1 है और यह M2 है जब collision होगा तो यह एक दूसरे पर एक normal force लगाएंगे ठीक है तो अगर मैं एक ball को system लूँ तो यह normal external force काहलाएगा और इसलिए चुकि इस पर external force लग रहा है इसलिए इसका momentum change हो जाएगा इसलिए इसकी velocity U1 थी बाद में V1 हो गई उसी तरह से अगर मैं इसको system लेता हूँ तो इस पर भी यह normal external force काहलाएगा क्योंकि यह लगा रहा उसको उपर तो इस पर external force लग रहा इसलिए इसका भी momentum change होना चाहिए तो इसका velocity U2 से V2 हो गया तो momentum change हो गया लेकिन अगर इन दोनों को मिला करके मैं system मानू तो यह normal force cancel हो गया यह यूं कहें कि यह internal force है तो वैसे भी गायब हो जाएगा तो internal force है external force तो है इसलिए पूरे system का momentum जो है वो गंजर्ब रहेगा तो हम लोग लगाएंगे by conservation of momentum of system of two bodies दोनों जो colliding body है उनका momentum conservation लगाएंगे तो देखेंगे इसमें होता है P initial is equal to P final मतलब collision से पहले अगर इनका momentum लिखे तो आएगा M1 U1 plus M2 U2 मैं इसमें vector नहीं लगा रहा हूँ है ना क्योंकि one dimensional motion देख रहे है बस plus plus लिख रहा हूँ लेकिन आपको समझना है कि ये U1 U2 जो है वो vector quantity है हो सकता है कोई ultra चल रहा हो तो हाँ पर minus sign लगाना पड़ेगा तो अभी हम लोग बीना vector के लिख रहे हैं इसको बाद में vector भी लगा दे लगा सकते हैं या जस्ट vector जैसा treat करेंगे वले डायर इस पर vector sign लगाया हो या नहीं लगाया हो तो यह हो जाएगा collision के बाद वला momentum M1 V1 इसका और M2 V2 इसका है ना हलाकि जो momentum conservation है हर instant पर यहां भी momentum यह भी मतला M1 V plus M2 V भी इन दोनों के बनागर होगा momentum conservation किसी भी instant पर लगा सकते हैं तो एक equation तो यह आ गया एक coefficient of restriction का formula हमने पढ़ा कि V2 minus V1 divided by U2 minus U1 is equal to minus E यह दो equation है और unknown भी अपने पास दो ही है V1 और V2 तो इन दोनों को solve करके हम लोग जो है वो V1 V2 के value find कर सकते हैं तो मैं इनका direct answer बताता हूँ आप इसको solve करके try कर सकते हैं यह आएगा तो जो V1 है V1 की value आएगी M1 minus E M2 into U1 divided by M1 plus M2 plus M2 1 plus E U2 divided by M1 plus M2 तो पहला वाला जो ball है उसकी final velocity यानि collision के बाद यह आजाएगा अब एक formula यह यार है तो दूसरे वाली की velocity भी निकाल सकते हैं U जो है वो इस ही formula से आजाएगा करना क्या होगा M1 M2 को interchange कर देंगे और U1 U2 को interchange कर देंगे तो M1 के जगा पर रखेंगे M2 और M2 के जगा पर M1 ठीक है तो यहाँ तो दोनो M1 M2 है तो ऐसे रख सकते हैं और U1 के जगा पर आ जाएगा U2 प्लस M2 के जगा पर M1 1 प्लस E U2 के जगा पर U1 by M1 प्लस M2 ठीक तो यह दूसरे वाले बॉल की velocity आ गई तो अगर एक यह formula याद है तो दूसरा अपने आप याद है और तीसरा जो होता है चुकि यह in elastic collision के लिए हमने लिया है तो loss in kinetic energy भी निकाल सकते हैं loss in kinetic energy यानि की delta K delta K कैसे निकालेंगे initial kinetic energy minus final kinetic energy मतलब इनकी दोनों kinetic energy add कर लेंगे शुरू में जैसे आएगा half M1 U1 square plus half M2 U2 square यह initial kinetic energy हो गया और final kinetic energy लिखेंगे यहाँ पर कोलिजन के बाद वाला आएगा half M1 V1 square plus half M2 V2 square V1 V2 के value यहां से रखके जब इसको simplify करेंगे तो जो अपना result आएगा यह आएगा half M1 into M2 by M1 plus M2 into U1 minus U2 का whole square into 1 minus E square तो यह हो गया loss in kinetic energy ठीक तो कुल मिलाकर collision में यह तीन formula यहाँ रखने हैं अगर कोई चाहे तो हर बार momentum conservation और constant of restriction का formula लगा ले फर्मुला लगा करके solve करके velocity की value निकाल सकते हैं otherwise कोई formula बार बार नहीं लगाना चाहता है तो यह formula याद कर लेगा है ना तो यह एक formula याद रहेगा तो यह अपने आप याद है और एक formula यह याद करना है तो हमनों loss in kinetic energy की value भी find कर सकते हैं तो अभी हमने पढ़ा head on in elastic collision के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे head on elastic collision के बारे में ठीक है तो देखेंगे कि यह जो collision हमने अभी पढ़ा था यहाँ पर head on in elastic था तो इसमें e की जो value है वो 0 से 1 के बीच में कुछ भी रखा जा सकता है ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे कि यह जो formula हमने derive किया है इसी formula को direct वहाँ पर use कर लेंगे बस elastic collision है तो e की जो value है इसमें वो हम लोग 1 इसमें रख देंगे तो जो elastic collision है इसमें हम लोग e की जो value है वो 1 रखेंगे तो v1 हो जाएगा v1 का value आएगा m1 minus e m2 तो e1 है तो यह हो जाएगा m2 into e1 divided by m1 plus m2 plus m2 1 plus e होता है तो 1 plus e का value 1 रखेंगे तो यह हो जाएगा 2m2 into u2 divided by m1 plus m2 है ना जो formula हमने वहाँ track किया है उसमें बस e की value 1 डाल दिया तो यह v1 आ गया उसी तरह से दुसरा वाला जो बॉल है उसकी velocity v2 आ जाएगी कुछ इतनी m2 minus m1 into u2 divided by m1 plus m2 plus 2m1 u1 divided by m1 plus m2 तो v2 में भी हमने e का value 1 रख दिया है अब loss in kinetic energy जो है उसका value निकालेंगे तो इसकी जो formula था यह रखा था हमने half m1 m2 by m1 plus m2 u1 minus u2 का whole square 1 minus e square तो देखेंगे कि अगर इसमें e का जो value है मैं 1 रख दूँ तो यह 1 minus 1 0 हो जाएगा है ना यानि loss in kinetic energy हो जाएगा 0 यानि collision के बाद और collision के पहले जो kinetic energy उसका change 0 है उनका difference 0 है मतलब कि kinetic energy change नहीं हो जाएगा कि elastic collision है और उसमें जो दोनों object है उन दोनों object का mass equal हो गया M1 M2 दोनों बराबर हो गए M mask हो गए अब collision होगा तो क्या होगा तो अब देखेंगे कि जो V1 हैगा M minus M e term तो 0 हो जाएगा बस वो term रह जाएगा क्या बचेगा 2 M by 2 M यह भी M plus M 2 M हो जाएगा 2 M 2 M cancel यानि U2 रह जाएगा तो V1 की value आ गई U2 ठीक है और उसी तरह से जब V2 की value निकाल लेंगे तो M minus M e term 0 हो जाएगा यह बचेगा 2 M by 2 M 2 M 2 M cancel U1 रह जाएगा यानि कि यह हो जाएगा U1 तो इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब आप देखेंगे कि जैसे collision के पहले और collision के बाद का figure बनाएं यह M1 mask का object है यह ना यह भी M1 है यह भी M2 है ठीक ह actually में M1 M2 equal है मैंने M1 M2 जानबुच के लिखा है कि हम लोग identify करें कि यह पहला बाला object है यह दूसरा बाला object है actually में M1 M2 equal है ठीक है तो collision से पहले अगर इसकी velocity थी U1 और इसकी velocity थी U2 यह था before collision after collision क्या हो जाएगा after collision देखेंगे कि जो इसकी velocity होनी चाहिते V1 वो U2 हो गई यानि इसकी velocity हो गई U2 और इसकी velocity V2 होनी थी जो की U1 के बराबर हो गई अब देखें क्या हो गया इसकी velocity पहले U1 थी अब U1 उसके पास चले गए दूसरे वाले के पास और इसकी velocity M2 की पहले U2 थी अब यह M2 पहले वाले U2 जो है यह M1 के पास आगी velocity यानि velocity इंटरचेंज हो गया जो velocity इसके पास थी collision से पहले वो उसके पास चले गई और जो इस इसके पास थी वो इसके पास आगए तो कह सकते हैं कि velocities are interchanged velocities are interchanged when collision यह कह सकते हैं कि elastic collision takes place between two bodies of equal mass तो इस result को हमेशा याद रखना है अब आते हैं जो तीसरे टाइब कोलिजन है इसमें हम लोग पढ़ेंगे head on perfectly inelastic collision inelastic collision इसमें जैसा कि बताया इका value हो जाता है जीरो तो इसके लिए लिए कुछ अलग से नहीं पढ़ना है हमने जो inelastic collision के लिए यह जो formula drive किया था इसमें e का जो value है वो जीरो रख देना है तो जीरो रखने से क्या होगा कि जो v1 है देखेंगे यहाँ पर e का जीरो रखने से आएगा m1 e1 by m1 plus m2 m1 u1 by m1 plus m2 प्लस जो दूसरा वल अटरन है इसमें e0 कर देंगे तो बचेगा m2 u2 by m1 plus m2 m2 u2 divided by m1 plus m2 उसी तरह से अगर v2 निकाले v2 की value इसमें से निकालेंगे तो यह e0 रखेंगे तो यहाँ आएगा m2 u2 by m1 plus m2 m2 u2 divided by m1 plus m2 plus जो दूसरा वला टर्म है यहाँ पर देखेंगे इसमें e का value हम लोग करेंगे 0 तो यहाँ आएगा m1 u1 divided by m1 plus m2 m1 plus m1 u1 divided by m1 plus m2 यहाँ गया अब हम लोग क्या करेंगे कि इस पर एक question करते हैं question में आप देखेंगे कि यहाँ पर तो इसमें देखेंगे यह जो example हमें दिया गया है इस example में दो ball दिये गये हैं एक है 3 kg mass का दूसरा है 2 kg mass का यह ball 10 meter per second से जा रहा राइट ओर डिरेक्शन में और दूसरा वाला जो है 5 meter per second से लेफर डिरेक्शन में जा रहा है question में यह कहा गया है कि if surface is smooth मतलब नीचे वाला जो surface है यह smooth है and collision is elastic elastic collision है तो E का value होगा 1 then find velocities of 2 balls after collision collision के बाद इनकी velocity find करनी है तो हम लोग क्या करेंगे यह वाला formula उज़ करेंगे तो इसमें V1 की value निकालेंगे सबसे पहले हमें क्या करना होगा जो समय ने बताया कि यहाँ पर U1 U2 बहले ही vector हमने नहीं लगाया है लेकिन हमें उनको vector मान करके चलना है इसलिए हमें उनका direction भी इसमें डालना पड़ेगा direction कैसे करेंगे मान लेते हैं कि यह जो direction यह positive है और यह direction negative है तो direction के लिए positive negative sign इसमें substitute करेंगे तो अगर देखा जाए तो अगर मैं इसको object 1 मान लेता हूँ इसको object 2 मान लेता हूँ तो U1 जो होगा यानि इसकी जो velocity होगी वो हम लोग रखेंगे plus 10 इसकी जो velocity होगी U2 उसको लिखेंगे minus 5 M1 यानि कि इसका mass रखेंगे 3 kg और इसका mass रखेंगे 2 kg यह values हम लोग इस formula में sub-shoot करेंगे तो V1 की जो value आएगी यह आजाएगा M1 यानि कि 3 kg minus M2 2 kg into U1 U1 जो है plus 10 है divided by M1 plus M2 plus यहाँ पर देखेंगे 2 M2 U2 है by M1 plus M2 तो 2 M2 का मतलब 2 U2 के value minus 5 divided by M1 plus M2 यह होगया तो यह देखेंगे तो हो जाएगा 1 यानि 10 by 5 यानि कि यह होगया 2 यहाँ पर आएगा यह 5 है और यह भी 5 है तो 5 से यह 5 कैंसिल हो जाएगा यह जाएगा minus 4 यानि कि minus 2 meter per second उस तरह से दूसरे वाले बाल की वेलोसिटी निकालेंगे तो उसके लिए विखना पड़ेगा हमें M2 minus M1 into U2 M2 है 2 के जिका M1 है 3 के जिका into U2 U2 है minus 5 by M1 plus M2 plus यहाँ पर 2 M1 U1 2 M1 है 3 U1 है 10 by M1 plus M2 तो इसको जब हम लोग solve करेंगे तो यह जो टर्म है यह आजाएगा minus 1 और यह minus है तो minus minus plus 5 by 5 यानि यह हो जाएगा 1 और फिर plus यह 5 है तो इस 5 से यह 10 cancel हो जाएगा 2 बार में तो हो जाएगा यह हो जाएगा 12 यानि की आगया 13 मीटर पर सेकंड तो इस तरह से देख सकते हैं कि यह जो फार्मूला है यह direction भी बताता है और magnitude भी बताता है minus 2 का मतलब क्या हुआ कि यह वाला जो बाल है collision के बाद यह इधर चल रहा होगा left direction में चल रहा होगा 2 मेटर पर सेकंड से और यह वाला जो बाल है 2 केजी वाला इसकी velocity प्लस 13 आई है तो यह इधर चल रहा होगा 13 मेटर पर सेकंड से तो इस formula में जब भी हम लोग velocity को positive negative proper sign के साथ में रखेंगे तो answer भी proper sign के साथ में आएगा अब next example करेंगे देखेंगे इसमें total 6 identical balls दिये गए है कहा गया है if all the 6 balls are identical and all the collisions are elastic elastic collision होते हैं सारे then find velocities of each ball after all the collisions have taken place मतलब जितने collisions होने हो वो अगर हो गया हो उसके बाद final velocity बतानी है सारे balls की इसमें देखेंगे कि पहले 2 balls हैं इनको velocity भी दिया गया है और बाकी 4 जो हैं वो सुरू में rest पर हैं तो मैं इनका एक और figure बनाता हूं तो पहले क्या है कि ये पहले 2 जो हैं ये चल रहे हैं और बाकी जो हैं rest पर हैं तो जब अगली बार जब collision होगा ये इस से टकराएगा तो इसको velocity भी मिल जाएगा देखेंगे कि identical है और हमने क्या पढ़ा कि अगर elastic collision हो और mass equal हो तो velocities interchange हो जाती है आप देखें यहाँ पर हमने एक result यहाँ पर लिखा है कि velocities are interchange when elastic collision takes place between two bodies of equal mass चुकि ये identical है तो इनका mass आपका equal है तो velocities interchange हो जाएगी जब इसका और इसका collision होगा तो इसको velocity भी मिल जाएगी और ये रूख जाएगा फिर क्या होगा ये वालो जाकर उससे टकराएगा तो इसको velocity भी मिल जाएगा और ये रूख जाएगा तो जब एक collision इसका हो जाएगा फिर इसका हो जाएगा तो यह वाला situation होगा अगली बार क्या होगा अगली बार फिर यह आगे जा करके टकराएंगे तो होगा क्या यह इससे टकराएगा तो इसको तो velocity V मिल जाएगी यह रुख जाएगा फिर यह इससे जागा टकराएगा तो इसको velocity V मिल जाएगी ये रुक जाएगा तो अभी जो है बाकी 4 फिर से रुके हुए बाकी दो चल रहे हैं अगला जो state होगा उसमें कुछ ऐसा होगा कि ये इस से जाकर टकरा जाएगा तो इसको velocity v दे देगा ये रुक जाएगा क्योंकि velocity interchange होनी है फिर चुकि ये रुका हुआ है और ये v से चल रहा था ये टकराएगा इससे तो इसको velocity v मिल जाएगा ये रुक जाएगा और अगली बार जो है फिर से इसी तरह से collision होंगे और ये वाला इसको टकरा करके velocity v दे देगा ये रुकेगा तब तक ये जाकर टकराएगा इससे तो इसको velocity v मिल जाएगा ये रुक जाएगा तो होगा क्या finally कि ये जो 4 है left में जो 4 हैं ये सारे rest पर हो जाएगे और ये दोनों जो है वो v velocity से forward direction में चलते रहेंगे अब जो है collision से related हम लो next example करेंगे इस example में total 2N identical balls दिये गए आप देखेंगे figure में 2N identical balls है बीच में daughter का मतलई है बीच में कई सारे balls है और इनका numbering किया गया है चुकि ये सारे जो ball है वो identical है यानि इनका mass बराबर होगा तो ये मैंने 1, 2, 3 लिका है ये इनका mass नहीं है बलकि इनका number है 1, 2, 3, 4 ऐसे numbering जो है 2N तक numbering किया हुआ है इसमें से जितने भी odd number वाले ball है इनको velocity भी दिया गया है rightward direction में odd number वाले जो ball है इनको rightward direction velocity दिया गया और तो even number वाले ball है उनको left direction में उतनी ही velocity दी गई जैसे 2 number वाला है इसको left में भी दिया गया 4 वाले को left में दिया गया 2N minus 2 वाले को भी left में दिया गया और 2N वाले को भी left में दिया गया ठीक है सबका speed बराबर है direction जो है odd वाले का rightward direction में और even वाले का left-ward direction में कहा गया है कि if all the collisions are elastic then find total number of collisions which can take place ठीक है यहाँ पर कहा गया है कि 2N identical balls है जिनका numbering किया हुआ है 1 से 2N तक ठीक और सारे collisions जो है वो elastic है तो पहले बाद तो यह हमें ध्यां रखना होगा कि collision elastic है balls सारे identical है तो velocity interchange हो रही होगी है तो total कितने collisions होगे वो हमें देखना है तो होगा क्या मैं वो अलब figure जो है वो एक बार यहां बना रहा हूँ यह सारे balls है 1, 2, 3, 4 2N-2 2N-1 और 2N तो जब पहली बार collision होगा सब के बीच में collision होगा हर दो बाल एक दूसरे से टकराएंगे यह दो एक दूसरे से टकराएंगे यह दो एक दूसरे से टकराएंगे यह दो एक दूसरे से टकराएंगे यह जो है इधर वाले balls से टकराएंगा तो दो-दो के बीच में collision होगा यानि total number of collisions होगा पहली बार में वो हो जाएगा N collisions, क्योंकि दो मेलकर एक collision हो रहा है तो 2N balls है, तो 2N by 2 यानि कि N collisions होगे, है ना तो पहली बार में N collision होगा ठीक, अब collision के बाद क्या होगा, यानि सबकी velocity interchange होगी होगी, यानि इसकी velocity ये वाली मिल जाएगी left direction में और इसको velocity right direction में मिल जाएगी, उसी तरह से इसको velocity left में मिलेगी और इसको velocity right में मिलेगी, यानि इनकी velocity सबकी interchange होगी होगी, इसको right में मिल जाएगा, तो इससे टकराएगा इसकी वाली velocity इसको मिल जाएगी और इसकी वाली इसको मिल जाएगी है ना फिर इसको इधर मिला होगा सब की velocity इंटर्चेंज हो गई अब क्या होगा आप देखेंगे कि ये last के दो बॉल किसी से नहीं टकराएंगे क्योंकि ये दूर जा रहा है ये भी दूर जा रहा है तो इधर टकराएंगे नहीं तो ये last के दो बॉल किसी से नहीं टकराएंगे, बाकी दो दो फिर से टकराएंगे, यह दो टकराएंगे, इधर भी दो टकराएंगे, तो अब कितने बॉल्स बचे हैं जिनका कोलिजन होगा, अब बॉल्स बचे हैं 2N-2, 2N बॉल्स से इसमें से दो बार निकल गए, तो इतने बचे हु collision होगा और n-1 collision होते ही क्या होगा इनकी velocity फिर से interchange हो जाएगी यानि इसकी velocity हो जाएगी इधर इसकी velocity हो जाएगी इधर सबकी velocity तरह से कहें तो reverse होगी इसकी इधर हो जाएगी और इसकी इधर हो जाएगी तो होगा क्या अगली बार में देखेंगे कि ये और ये यहां से इधर दोनों जो किसी से ने टकरा रहे होंगे अब ये दोनों निकल गए इधर अब ये भी किसी से इधर टकराएगा नहीं ये भी किसी से टकराएगा नहीं तो दो और बॉल निकल गए बाकी ये जो बचे होंगे, अब कितने बचे होंगे, अब बचे होंगे 2 n-4, टोटल 4 बाहर जा शुके हैं, अब इतने बहुत बचे हैं तो 2-2 फीस टकराएंगे, तो कितने कोलिजन होंगे, 2 से डिवाइड कर देगे, यानि ये n-2 कोलिजन होगा अगली बार, तो अगली ब ठीक है तो अगले बार फिर से ये दो किनारे वाले बाल बाहर निकल जाएंगे मतलब इस बार बचेंगे 2N-6 बाल से बचेंगे 6 निकल गए 3 उधर 3 इधर तो नमबार अपको लिजन होगा बाइ 2 यानि कि 1-3 तो हर बार क्या होगा कि हर बार दो दो बाल कम होते जाएंगे और इस तरह से कम होते होते हैं लास में दो बाल होचेंगे उनका भी कोलिजन होगा फिर उल्टे चले जाएंगे तो इस तरह से प्लस 3 प्लस 2 प्लस 1 जीरो जब लास के दो बाले भी निकल जाएंगे फिर collision ही नहीं होगा तो total number of collisions आप count करेंगे सबको add करेंगे 1 से n तक count करेंगे तो यह आएगा n into n plus 1 divided by 2 तो total number of collisions जो है वो